हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel photography lovers में। तो दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में अपन ने देखा था जो सोनी अल्फा सेवन है इसको किस तरह से रीसेट किया जाता है, तो अभी के वीडियो में अपन देखेंगे कि इस कैमरे को किस तरह से सेटअप करना है अपने को और कौन कौन सी सेटिंग्स अपने को चेंज करनी है जिससे जो अपन इस कैमरे को photography के लिए भी यूज कर सकें और Videography के लिए भी यूज कर सकें और कौन कौन से अपने को ऑप्शन देखने को मिलेंगे जिनसे अपन अच्छे से Photography कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो अभी ये अपने पास सोनी का अल्फा सेवन camera है। तो यहाँ से मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ इसके जो बाहरी जो बटन वगैरह हैं, जो भी ऑप्शंस हैं इनके बारे में। तो यहाँ से अपने को जो सबसे बाहर की तरफ जो रिंग देखने को मिलती है, इसमें अपने को जो इसके मोड्स हैं वो देखने को मिलते हैं। जैसा कि यहाँ पे अपने को क्लियर लिखा हुआ है, एम का मतलब मैनुअल, एस ए पी, ये सभी अपने को देखने को मिलते हैं। इसमें ऑटो, सीन्स और स्लो मोशन, ये सभी इफेक्ट्स यहाँ से आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ से अपने को ये सभी ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। इनमें अपन को कैमरे को मैनुअल पे करना है सबसे पहले। जैसा कि आप देख सकते हो मेरा camera यहाँ पे मैनुअल पे है। अगर आपका camera मैनुअल पे है तो आपके जो डिस्प्ले के कॉर्नर है उसमें आपको एम दिखाई देगा, ऊपर जो भी मोड लगा हुआ होगा उसका यहाँ पे अपने को साइन दिखाई देगा। तो यहाँ पे अपना camera मैनुअल पे लगा हुआ है तो अपने को यहाँ पे मैनुअल दिखाई दे रहा है। इसके बाद अपने को जाना है मेन्यू के अंदर। मेन्यू के अंदर जाओगे तो आपको बहुत से ऑप्शंस खुल के आएंगे। तो इसमें जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है क्वालिटी और इमेज साइज का। तो इसमें अपने को जो फाइल फॉर्मेट है वो देखने को मिलता है सबसे पहले। तो यहाँ पे जैसे ही अपन फाइल फॉर्मेट को ओपन करते हैं तो अपने पास बहुत से ऑप्शंस खुल के आते हैं, जैसे रो, रो और जेपेज और जेपेज। तो यहाँ पे अपन जो Photography करते हैं वो कौन से फॉर्मेट में करना चाहते हैं। मान लीजिए अगर आप रो Photography करना चाहते हो, मतलब रो Photography का मतलब आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ कि जो आपकी ओरिजिनल डिटेल मतलब फोटो है, ओरिजिनल फोटो है बिना किसी कलर करेक्शन वगैरह लाइटिंग के, जो आपकी ओरिजिनल फोटो है वही आपके कार्ड में सेव होगी। इसका जो भी काम होगा कलर करेक्शन वगैरह का वो आपको सॉफ्टवेयर के अंदर करना होगा। फिर चाहे वो कोई सा भी सॉफ्टवेयर यूज करो, आपका जो भी कलर करेक्शन और लाइटिंग का काम होगा, जो भी करेक्शन करना होगा आपका जो आपके पीसी में ही होगा, मतलब सॉफ्टवेयर के अंदर ही होगा। यहाँ से आपका जो सेंसर है वो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। आप कोई भी सेटिंग अप्लाई करोगे वो आपकी सेटिंग अप्लाई नहीं होगी आपकी रो फोटो पे। और जेपेज फोटो का मतलब ये होता है, आप मान लीजिए कोई फोटो क्लिक करते हो और आपका कैमरे का जो प्रोसेसर है वो आपकी फोटो को प्रोसेस करके, मतलब जो शार्पनेस, सेचुरेशन, लाइटिंग वगैरह, जो भी कॉन्ट्रास्ट वगैरह उसको एडजस्ट करके आपके सामने जो आउटपुट लेके आता है वो जेपेज फोटो होती है। मतलब जो प्रोसेसर काम में आता है जिस फोटो के, उस फोटो को अपन जेपेज फोटो बोलते हैं। मतलब प्रोसेसर के थ्रू आपके जो camera डायरेक्ट आउटपुट देता है वो जेपेज फोटो है, और जो डायरेक्ट फोटो सेव होती है, ओरिजिनल क्वालिटी की फोटो सेव होती है, वो रो फोटो है। तो यहाँ से आप जो भी फोटो मतलब क्लिक करना चाहो तो आप इनमें से चूज कर सकते हो। अगर आप रो और जेपेज दोनों फोटो सेव करना चाहो तो दोनों भी आप चूज कर सकते हो, जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है। तो यहाँ से मैं आपको दिखाने के लिए रो फोटो चूज कर लेता हूँ, लेकिन मैं ज्यादातर जेपेज फोटो पे ही फोटोज क्लिक करता हूँ। और अगर आप मान लीजिए आप रो Photography करते हो तो इसके जो फाइल टाइप है वो आप रखना चाहते हो कंप्रेस्ड का मतलब हो गया कि आपकी जो फोटो की साइज है वो कंप्रेस होके आपके सामने आएगी और उसमें आपको डिटेल्स कम देखने को मिलेंगी। और अनकम्प्रेस्ड का मतलब है जो ओरिजिनल क्वालिटी की फोटो है, जितने एमबी की जो फोटो है वो आपको आपके सामने मतलब कैमरे के अंदर सेव हो जाएगी, कार्ड के अंदर सेव हो जाएगी और जो डिटेल्स हैं उस फोटो में अपने को ज़्यादा देखने को मिलेंगे और कंप्रेस्ड फोटो में कम देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से आप इसमें अनकम्प्रेस्ड आपको चूज करना है। इसके बाद अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है जेपेज इमेज क्वालिटी, मतलब जेपेज क्वालिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके अंदर अपने को तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, स्टैंडर्ड जो सबसे लो क्वालिटी है, फाइन मीडियम क्वालिटी है और एक्स्ट्रा फाइन ये सबसे अच्छी क्वालिटी है। अगर आप जेपेज Photography करते हो तो अपने को एक्स्ट्रा फाइन पे ही चूज करना है। तो यहाँ से आपको एक्स्ट्रा फाइन यहाँ से मैं ओके कर लेता हूँ। इसके बाद अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है इमेज साइज का। इमेज साइज में अपने को लार्ज इमेज साइज रखनी है। इसमें अपने को तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, मीडियम और स्मॉल और लार्ज। तो इसमें अपने को लार्ज पे क्लिक करके रखना है। इसके बाद अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है एस्केप रेशियो का, मतलब जो आपकी फोटो की साइज है, मतलब जो रेशियो है वो किस अनुपात में आप रखना चाहते हो। तो यहाँ से थ्री बाई टू रखता हूँ, तो मतलब तीन अनुपात दो में के रेशियो में जो मेरी फोटो है वो यहाँ से क्लिक होगी। तो दोस्तों इसके बाद अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है APS-C super thirty five M M ये मोड, मतलब इसमें अगर आप APS-C जो लेंस है वो यूज करोगे तो आपका जो camera है वो ऑटोमेटिकली क्रॉप मोड पे चला जाएगा, मतलब जो इसका जो सेंसर है वो ऑटोमेटिकली आपको फुल फ्रेम फोटो लेके देगा। तो ये एक इसका काफी अच्छा फीचर है। अपने को ये अल्फा सेवन में भी देखने को मिलता है और अल्फा जो अल्फा सेवन थ्री और अल्फा सेवन फोर दोनों में देखने को मिलता है। इसके बाद अपन चलते हैं सेकंड पेज में। जैसा कि यहाँ पे अपने को फोर्टीन पेज देखने को मिल रहे हैं, तो यहाँ पे अपन सेकंड पेज पे आते हैं तो अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है लॉन्ग एक्सपोजर नॉइज रिडक्शन। तो जैसा कि मान लीजिए आप लॉन्ग एक्सपोजर ले रहे हो, मतलब कोई लंबा शॉट ले रहे हो और बड़ा लेंस यूज कर रहे हो, मतलब सत्तर दो सौ यूज कर रहे हो, तो आपका जो नॉइज आएगा, जो फोटो में नॉइज आता है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए आप यहाँ से लॉन्ग एक्सपोजर नॉइज रिडक्शन है इसको यूज कर सकते हो। तो इसको आप ऑन रख सकते हो। इसी के साथ अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है हाई आईएसओ एनआर, मतलब हाई आईएसओ नॉइज रिडक्शन। अगर आप लो लाइट Photography कर रहे हो और आईएसओ ज्यादा बढ़ा रहे हो तो इसको आपको मीडियम पे रखना है, इसको भी आप ऑन रख सकते हो। इसके बाद अपन चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है ड्राइव मोड का। ड्राइव मोड में अपने को जो ब्रस्ट Photography है, सेल्फ टाइमर है, ये सभी ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से आप जो भी चूज करना चाहो, जैसे कि यहाँ पे अपने को सिंगल शॉट, कंटिन्यूअस जो high continuous shooting high speed, continuous shooting medium speed यहाँ से, और कंटिन्यूअस स्पीड जो कंटिन्यूअस शूटिंग मीडियम या लो स्पीड, इन सभी मोड्स को यूज कर सकते हो। यहाँ से आप सेल्फ टाइमर लगा सकते हो या कोई भी जो अदर फीचर्स हैं जैसे कि सेल्फ टाइमर वगैरह हो गया या कोई ब्रस्ट Photography करनी हो गई तो यहाँ से आप इसको यूज कर सकते हो। तो यहाँ से मैं इसको सिंगल शूटिंग पे अभी रखने वाला हूँ। तो यहाँ से अपन सिंगल शूटिंग पे जैसे ही रखेंगे आपको जो मैनुअल का ऑप्शन है इसके नीचे अपने को बॉक्स दिखाई दे जाएगा जो सिंगल शूटिंग मेन्यू के बॉक्स के साथ दिखाई दे रहा था। इसके बाद अपन देखते हैं सिलेक्ट मीडिया। सिलेक्ट मीडिया में मैंने कार्ड फेस्ट जो स्लॉट फेस्ट है वो सिलेक्ट कर रखा है। इसमें आप आपकी जो फोटो और वीडियो है वो किस कार्ड में सेव करना चाहते हो, यहाँ से आप इसको चूज करके सेव कर सकते हो। मतलब अभी अपन photography के लिए सेटिंग कर रहे हैं तो अभी जो अपनी फोटो होगी वो कार्ड फर्स्ट में सेव होगी। अगर आप यहाँ पे स्लो टू कर देते हो तो कार्ड सेकंड में आपकी जो फोटो है वो सेव होनी स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद अपन चलते हैं नेक्स्ट पेज में। नेक्स्ट पेज में अपने को देखने को मिलता है फोकस मोड का ऑप्शन। फोकस मोड में जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने बहुत से फीचर्स खुल के मतलब ऑप्शन खुल के आएंगे। यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऑटो फोकस अपने को देखने को मिलता है, प्रीसेट यही आता है। इसके बाद अपने को कंटिन्यूअस ऑटो फोकस, मतलब आप आपके जो ऑब्जेक्ट है उसको ट्रैक करना चाहते हो तो आप कंटिन्यूअस ऑटो फोकस को यूज कर सकते हो, और अगर आप ऑटोमेटिक पे रखना चाहते हो तो ऑटोमेटिक भी रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कंटिन्यूअस ऑटो फोकस। इसके बाद अपन को चेंज करना है जो फोकस एरिया है इसको। इसमें अपने को जो वाइड फोकस एरिया ऑप्शन देखने को मिलता है, लेकिन जैसे आप इसको ओपन करोगे आपके सामने बहुत से ऑप्शन खुल के आएंगे, जैसे कि वाइड जोन। तो इसमें आप जोन भी यूज कर सकते हो, लेकिन जो वेडिंग फोटोग्राफर हैं वो ज़्यादातर वाइड photography यूज करते हैं, तो आप इसमें वाइड photography रख सकते हो। तो इसमें अपने को बहुत से ऑप्शन देखने को मिलते हैं जो फोकस है इसके अंदर, इसमें आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनको यूज कर सकते हो। तो दोस्तों अभी के लिए अपन इस वीडियो में इतना ही जानेंगे इस कैमरे के बारे में। अभी क्या है कि वीडियो काफी लंबा हो चुका है, तो इससे जो आगे पॉइंट है उसके बारे में अपन अगले अगले वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय।